नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग CHSL 2022-23 वाले जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए मैथ्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज़ को चला रहे हैं, जिसमें अभी हम लोग 2021 वाले जो पेपर हैं उनका सोल्यूशन कर रहे हैं। तो आज जो पेपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है SSC CHSL 2021 का पेपर, जो कि 27 मई 2022 को सेकेंड शिफ्ट में हुआ है। उसके सभी मैथ्स के क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो इससे पुराने वाले जो वीडियो हैं, इससे पहले वाली जो शिफ्ट है उनका भी सोल्यूशन आप देखिए, उसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट बनी हुई है, उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है, एक पुलिसकर्मी को 650 किलोमीटर 650 मीटर की दूरी से एक चोर दिखाई पड़ता है। चोर भागने लगता है और पुलिसकर्मी उसका पीछा करता है। चोर और पुलिसकर्मी क्रमशः 8 किलोमीटर पर आवर और 10 किलोमीटर पर आवर प्रति घंटे की दर से दौड़ते हैं। 12 मिनट के बाद उनके बीच की दूरी क्या होगी? देखो इस तरीके से कुछ इनके बीच का जो गैप है वो कितना है आपका 650 है, ठीक है। यहाँ पे पुलिस वाला है और यहाँ पे चोर है, ठीक है। जो पुलिसकर्मी है, पुलिस चोर जो है उसकी चाल कितनी है 8 किलोमीटर पर आवर और इसकी चाल कितनी है 10.5 किलोमीटर पर आवर। ये भी इधर भाग रहा है, ये भी इधर भाग रहा है, तो इनकी रिलेटिव स्पीड क्या होगी? जब एक ही डायरेक्शन होती है तो रिलेटिव स्पीड कैसे निकालते हैं, घटा के। तो इसका मतलब है इनका डिफरेंस कितना होगा आपका 2.5 किलोमीटर पर आवर, यानी कि 2.5 किलोमीटर पर आवर इनकी जो रिलेटिव स्पीड होगी वो होगी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक घंटे में 2.5 किलोमीटर की दूरी तय करते हैं। पूछा क्या गया है कि 12 मिनट के बाद, तो 12 मिनट में कितनी दूरी तय करेंगे, बारह बट्टे साठ, बारह पंचे साठ, पाँच से काटेंगे पॉइंट फाइव। तो इसे अगर हम मीटर में चेंज करें तो 1000 से गुणा करेंगे, यानी कि 500 मीटर ये कवर कर लेंगे। फासला इनके पास कितना था 650 का, 500 मीटर का अगर कवर हो गया तो कितना बचा फासला, 650 माइनस का 500, यानी कि 150 का इनके बीच में फासला बचेगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा रूट टू प्लस रूट तीन प्लस रूट फाइव का परिमेयकरण गुणांक होगा, यानी कि वो कौन सी संख्या होगी जिसको इससे मल्टीप्लाई कर दें ताकि ये कंप्लीट नंबर में चेंज हो जाए, परिमेय संख्या बन जाए। तो कौन सा होगा, इसके कॉन्जुगेट से गुणा करना पड़ेगा। तो कॉन्जुगेट कैसे बनाओगे, देखो किसका सम किसके बराबर है, किस नंबर के बराबर, तो इन दोनों का सम इस नंबर के बराबर है, तो इसका मतलब है कॉन्जुगेट यहीं से ब्रेक होगा आपका, यानी कि रूट टू प्लस रूट तीन माइनस रूट फाइव टाइप का कॉन्जुगेट होगा। तो ये वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि यहाँ से आपका टू रूट सिक्स आएगा और जब रूट सिक्स से इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो कंप्लीट नंबर बन जाएगा। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। ऐसे क्वेश्चन के लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी आप कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक लंबवृत्तीय शंकु छिन्नक के आधार की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है, शीर्ष की त्रिज्या जो है, ऊपर वाले की जो त्रिज्या है वो शंकु छिन्नक का मतलब एक बाल्टी, समझ सकते हो आप, तीन सेंटीमीटर और ऊंचाई कितनी है छः सेंटीमीटर, इसका आयतन क्या होगा? तो शंकु छिन्नक का आयतन जो होता है वो कितना होता है, pi h upon three capital R square plus small R square plus R into R. तो यहाँ पे पाई पाई में ही निकालना है आंसर। एच कितना है आपका छः बटे तीन, आर स्क्वायर बड़ी त्रिज्या कितनी है पाँच, पाँच का स्क्वायर कितना पच्चीस, और यहाँ पे नौ और प्लस पंद्रह, तो यहाँ पे दो आ जाएगा टू पाई, और ये कितना हुआ पच्चीस और नौ चौंतीस, चौंतीस और पंद्रह कितना हुआ उनचास, तो उनचास को दो से गुणा करेंगे कितना जाएगा अट्ठानवे पाई, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे पूछा गया है कि बावन से विभाज्य छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। तो बावन क्या होता है, तेरह चक्कू बावन, तो चार की डिविजिबिलिटी चेक नहीं करें क्योंकि चार से कटने वाले यही ऑप्शन सिर्फ चार से नहीं कटता, बाकी ये भी कटता, ये भी कटता, ये भी कटता। तो तेरह से काट के देखते हैं, तो तेरह से केवल आपका यही ऑप्शन कटता है, तो ये वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो उनको ऑप्शन की हेल्प से ही हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, पूछा है आपसे कि दी गई आकृति में यदि आर पी एस जो है वो 25 डिग्री है तो आर ओ एस का मान क्या होगा। देखो ये दोनों जो ट्रायंगल हैं, ये जो ये दोनों जो एंगल हैं, इनका जो सम होता है वो हमेशा याद रखो कि 180 डिग्री होता है, ठीक है। ये पूरा एक चतुर्भुज है, तो ये जो आमने वाले आमने सामने वाले कोण हैं वो एक दूसरे के संपूरक होते हैं। तो अगर ये 25 है तो 25 180 में से घटाओगे तो कितना आ जाएगा, 155 आएगा। तो दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है पहले 100 किलोमीटर के दौरान 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलने वाली ट्रेन, दूसरे 100 किलोमीटर के दौरान 40 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलने वाली ट्रेन और अंतिम 100 किलोमीटर के दौरान 50 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलने वाली ट्रेन की औसत चाल क्या होगी। देखो एवरेज स्पीड कैसे निकालते हैं, अगर डिस्टेंस बराबर नहीं है तो कुल दूरी बटे कुल समय से निकालते हैं, लेकिन अगर दूरी बराबर तय कर रहा है कोई भी व्यक्ति या कोई भी आर्टिकल अगर बराबर दूरी तय कर रहा है तो अगर दो चालें हैं तो एवरेज स्पीड कैसे निकलती है, टू एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई से निकलती है। तीन चालें हैं तो थ्री एक्स वाई जेड बटे X Y plus Y Z plus Z X, इससे निकलता है। तो सॉल्व कर लो, तीन, देखो डिस्टेंस बराबर है सौ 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 की डिस्टेंस है, इसका मतलब है ये वाला फार्मूला हम लोग लगा सकते हैं। तो पहली चाल कितनी है तीस, दूसरी कितनी है चालीस और तीसरी कितनी है पचास। अब इनको मल्टीप्लाई करो, देखो तीस को चालीस से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा बारह सौ, चालीस को पचास से करेंगे कितना होगा दो हज़ार, पचास को तीस से करेंगे तो कितना हुआ पंद्रह सौ। तो सॉल्व कर लो भाई, तीन इंटू तीन इंटू तीस इंटू चालीस इंटू पचास बटे नीचे कितना आएगा, देखो पैंतीस सौ, पैंतीस और बारह कितना हुआ सैंतालीस सौ। तो दो जीरो आपके कैंसिल हो गई है, कितना आ गया चार पंचे बीस, बीस तिया साठ, बीस तिया साठ और साठ तिया कितना हुआ, देखो तीन तिया नौ, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस पंचे कितना हुआ एक सौ अस्सी, यानी कितना हो जाएगा आपका अठारह सौ बटे सैंतालीस आया। तो कितने बार ले जाएंगे, तीन बार चला जाएगा। तो सैंतालीस तिया कितना होता है, तिसत इक्कीस और तिचौक बारह और दो कितना हुआ आपका चौदह। तो कितना बचा यहाँ पे नौ और तीन उनतालीस, जीरो उतारा, कितने बार जाएगा अब आठ बार चला जाएगा। तो सैंतालीस अट्ठे कितना होता है, आठ सत्ते छप्पन, हासिल लगा पाँच और आठ चक्कू बत्तीस और पाँच, बत्तीस और पाँच कितना हुआ आपका सैंतीस, ठीक है। फिर कितना बचा हमारे पास चौदह बचा, जीरो उतारा, दो बार जाएगा तो अड़तीस पॉइंट ये वाला आ जाएगा आपका, ठीक है, अड़तीस पॉइंट थ्री। तो दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन दिया हुआ है। दिया हुआ है कि एक परिवार के चार सदस्यों की वर्तमान औसत आयु कितनी है, सत्ताईस वर्ष है, और जब उनका एक रिश्तेदार उनके साथ आ जाता है तो औसत जो है वो तीन वर्ष बढ़ जाता है। तो रिश्तेदार की आयु क्या होगी? देखिए चार जो सदस्य थे तो एवरेज कितना था, सत्ताईस था। जब एक रिश्तेदार आ गया तो एवरेज तीन बढ़ गया, यानी कि कितना हो गया तीस। तो कुछ नहीं करना, देखो चार से पाँच हुआ यानी कि एक बढ़ा, सत्ताईस से तीस हुआ तीन बढ़ा, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको इससे मल्टीप्लाई करो, तो चार तिया बारह और तीस इक्कन तीस, यानी कि जो नया व्यक्ति आया उसकी एज कितनी होगी, बयालीस होगी, ठीक है। अगर दो लोग होते तो दो से डिवाइड कर देते, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक ऐसे बंद अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है वो कितना होगा जिसकी त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर है। तो अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 3 पाई आर स्क्वायर. वैल्यू रख दो, तीन पाई की वैल्यू कितनी बाईस बटे सात, आर स्क्वायर मतलब three point five into three point five, तो सात पच्चे पैंतीस, पॉइंट फाइव को बीस से गुणा करें, बाईस से गुणा करेंगे तो कितना हुआ ग्यारह, और पैंतीस तिया कितना हुआ आपका एक सौ पाँच, यानी कि दस पॉइंट फाइव हुआ। ग्यारह से मल्टीप्लाई करो, ग्यारह पच्चे पचपन और आपका हासिल लगा कितना पाँच, और यहाँ पे पाँच आ जाएगा, और ग्यारह इक्कन ग्यारह, ग्यारह इक्कन ग्यारह, तो एक सौ पंद्रह पॉइंट फाइव हो जाएगा आपका। पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है जब एफ एक्स बराबर पंद्रह एक्स क्यूब माइनस चौदह x square minus four x plus ten को तीन एक्स प्लस दो से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या होगा। अगर इससे विभाजित कर रहे हैं तो इसका मतलब है थ्री एक्स प्लस टू बराबर जीरो, इसको सेटिस्फाई करेगा, यानी कि x बराबर माइनस दो बटे तीन पे ये वैल्यू सेटिस्फाई होगी। तो रख दो, शेषफल निकाल लो। तो यहाँ पे जब रखेंगे तो पंद्रह और दो का क्यूब कितना हुआ माइनस का आठ बटे कितना सत्ताईस, माइनस चौदह, दो का वर्ग कितना हुआ चार और नीचे कितना आएगा नौ, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा चार दूनी आठ बटे तीन प्लस दस।
तो यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, तीन से काट लें, तिपच पंद्रह, तीन नाम सत्ताईस, तो पाँच अट्ठे चालीस। पूरा अगर हम नौ एलसीएम ले लें तो माइनस का चालीस और माइनस यहाँ पे कितना हो जाएगा, चौदह चक्कू छप्पन, और यहाँ पे तीन से गुणा करेंगे तो आठ तीन चौबीस और यहाँ पे नब्बे। देखो छियानवे ये और नब्बे ये, तो माइनस का छः और चौदह में से छः गया तो कितना बचा आपके पास, अठारह बटे नौ, नौ दूनी अठारह, यानी कि कितना जाएगा दो। तो पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन पूछा है कि जुलाई के महीने में उपयोग किए गए गेहूं की मात्रा जून महीने में उपयोग की गई खाद्य पदार्थ की कुल मात्रा का कितना प्रतिशत है। तो जुलाई महीने में उपयोग किए गए गेहूं की मात्रा कितनी है, जुलाई महीने में उपयोग किए गए गेहूं की मात्रा कितनी है भाई, चार सौ है, ठीक है। और कह रहा है जून के महीने में, जून के महीने में उपयोग की गई खाद्य पदार्थ की टोटल मात्रा, तो जून में टोटल कितनी मात्रा है भाई, जोड़ लो जीरो और आठ दो दस, दस पाँच कितना हुआ पंद्रह, हासिल लगा एक, चार और एक पाँच दो सात दो नौ तीन बारह और एक कितना हुआ तेरह, और इंटू कितना हो जाएगा हंड्रेड। जीरो से जीरो कैंसिल हुआ, पाँच से काटेंगे पाँच दूना दस और यहाँ पे पाँच दूना दस, पाँच सत्ते पैंतीस, तो कितना हो जाएगा आपका आठ सौ बटे सत्ताईस। तो सत्ताईस दूनी कितना हुआ आपका, सत्ताईस दूनी चौवन, कितना बचा छः, कितना हुआ साठ, छब्बीस, जीरो उतारा तो नौ बार जाएगा, तो उनतीस सही सत्रह बटे सत्ताईस आएगा, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ यदि कॉस टू ए बराबर साइन पचहत्तर तो ए का वैल्यू क्या होगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कॉस टू ए और इसको हम लोग क्या ले सकते हैं, कॉस नाइन्टी माइनस थीटा, यानी कि नाइन्टी माइनस पचहत्तर, तो ये इससे कैंसिल हो गया, टू ए बराबर कितना आ गया पंद्रह, तो ए बराबर कितना आ गया सेवन पॉइंट फाइव। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक इंजीनियरिंग संस्थान में एक विद्यार्थी के ग्रेड का मूल्यांकन आंतरिक परीक्षण तीस परसेंट, आइसो असाइनमेंट तीस परसेंट और बाह्य परीक्षण चालीस परसेंट के आधार पर किया जाता है। यदि किसी विद्यार्थी ने आंतरिक परीक्षण में नब्बे परसेंट, असाइनमेंट में पचानवे परसेंट और बाह्य परीक्षा में पचहत्तर परसेंट अंक प्राप्त किए तो प, तो विद्यार्थी का समग्र ग्रेड निम्न में से क्या होगा। ये आप समझो कि ये टोटल सब्जेक्ट है, यानी कि आंतरिक परीक्षण जो पेपर है वो आपका तीस परसेंट का, तो मान लेते हैं कि तीस नंबर का पेपर है। असाइनमेंट का जो पेपर है वो आपका तीस परसेंट का यानी कि तीस नंबर का है, और जो बाह्य परीक्षण है यानी कि बाहरी जो पेपर है वो चालीस नंबर का, हमने ये मान लिया, यानी कि टोटल जो पेपर है वो कितने नंबर का है, सौ नंबर का। तो इसी से परसेंटेज निकालना होगा। तो इसने पहले वाले में तीस परसेंट, देखो यहाँ पे यदि किसी विद्यार्थी ने आंतरिक परीक्षण में नब्बे परसेंट, इसमें नब्बे परसेंट नंबर लाया तो इसका नब्बे परसेंट कितना हुआ, नौ तिया सत्ताईस नंबर लाया।
दूसरे वाले में पचानवे परसेंट, तो इसका पचानवे परसेंट निकालोगे तो तिपच पंद्रह, तीन नौ सत्ताईस और एक अट्ठाईस, अट्ठाईस पॉइंट पाँच नंबर आए, और इसका पचहत्तर परसेंट यानी कि तीस नंबर। तो टोटल कितने नंबर हो गए आपके तीस, और ये आपके कितने हो गए पचपन पॉइंट फाइव और तीस, यानी कि पचासी पॉइंट फाइव नंबर आए। और अगर परसेंट में निकालोगे तो टोटल पेपर हमने सौ नंबर का माना माना है, तो ये आपका परसेंट में भी इतना ही आ जाएगा, पचासी पॉइंट फाइव परसेंट। तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक टैबलेट के मूल्य में दस परसेंट की वृद्धि होती है और फिर बिक्री में कमी के कारण टू पॉइंट फाइव परसेंट की कमी होती है। टैबलेट के अंतिम मूल्य में शुद्ध परिवर्तन कितना होगा? तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, टोटल वृद्धि या कमी निकालनी है। तो पहले दस परसेंट की वृद्धि हो रही, फिर कमी हुई, तो प्लस माइनस क्या होगा, माइनस दस इंटू टू पॉइंट फाइव बटे हंड्रेड, टू पॉइंट फाइव हटाएंगे तो जीरो और आ जाएगा, पच्चीस चक्कू सौ, चार से काटेंगे यहाँ पे तो कितना हो जाएगा आपका टू पॉइंट फाइव, तो आपका ये सेवन पॉइंट फाइव हुआ, सेवन पॉइंट फाइव हुआ, और माइनस का पॉइंट टू फाइव अगर इसमें से घटाओगे तो सेवन पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, और ये क्या आएगा आपका वृद्धि आएगी। तो दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक देश की जनसंख्या चार परसेंट प्रति दशक यानी कि दस साल में चार परसेंट बढ़ती है। दो हज़ार तीस में देश की अनुमानित जनसंख्या इतनी है, तो दो हज़ार में कितनी होगी? तो दो हज़ार से अगर निकाल लो, मान लेते हैं दो हज़ार में एक्स थी, तो दो हज़ार दस में कितनी हो गई, चार परसेंट बढ़ गई। चार परसेंट का मतलब चार बटे सौ, तो चार इक्कन चार, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, यानी कि पच्चीस में एक बढ़ती है, यानी कि छब्बीस बटे पच्चीस हो जाती है हर साल, हर द, हर दस साल में। तो हर पहले दस साल में कितनी हुई छब्बीस बटे पच्चीस, फिर अगले दस साल में कितनी हुई छब्बीस बटे पच्चीस, फिर छब्बीस बटे पच्चीस, क्योंकि दो हज़ार तीस में पूछ रहा है तो तीन दस दस के कितने पार्ट होंगे, तीन पार्ट होंगे। तो ये कितनी हो गई आपकी एक लाख, ये जितनी भी है one five eight one eight four zero zero. तो आपको x की वैल्यू निकालनी है तो कितनी होगी one five eight one eight four zero zero और पच्चीस गुणे पच्चीस गुणे पच्चीस बटे छब्बीस गुणे छब्बीस गुणे छब्बीस। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये दूसरा वाला जो ऑप्शन है ये आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है तेरह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक शंकु का आयतन इतना है तो इसकी ऊंचाई क्या होगी? तो शंकु का आयतन कितना होता है आपका एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर, तो तेरह का स्क्वायर कितना हुआ तेरह इंटू तेरह इंटू एच। तो पाई से पाई आपका कैंसिल हुआ, तेरह से काटेंगे तेरह तिया उनतालीस, तेरह नमा एक सौ सत्रह, तेरह तिया उनतालीस तो तीन तिया नौ, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि आठ हज़ार पर पैंतीस परसेंट की छूट और समान राशि पर बीस और पंद्रह परसेंट की दो क्रमिक छूट के बीच का अंतर क्या होगा। देखो ये पैंतीस परसेंट की छूट और।
ये अगर 20 परसेंट और 15 परसेंट की क्रमिक छूट है तो टोटल छूट क्या होगी, 20 प्लस 15 माइनस बीस इंटू पंद्रह बटे सौ, तो कितना हो जाएगा आपका 20 पंचे और पाँच तिया पंद्रह, यानी कि कितना आ जाएगा, देखो 35 में से तीन गया तो कितना हुआ बत्तीस परसेंट, तो इनका डिफरेंस कितना है तीन परसेंट, तो आठ हज़ार का तीन परसेंट कितना हो जाएगा दो सौ चालीस, ठीक है। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, देखो इसे जब चार से डिवाइड करेंगे, ये बोर्ड मास का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे कितना आएगा चार इक्कन चार, तीन बचा चार नाम छत्तीस और चार अट्ठे बत्तीस, ये प्लस का होगा, ये माइनस वाले से कैंसिल हो गया। अब ये देखो इसको नौ से डिवाइड करें तो कितना होगा, नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह और माइनस का सतहत्तर, तो दो सौ बीस में सतहत्तर गया तो कितना बचा एक सौ तैंतालीस, यानी कि चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, इसका चतुर्थानुपाती क्या होगा, तो मान लिया x होगा, तो अगर ये चार संख्याएं समानुपात में है तो 16 का 24 से वही अनुपात होगा जो 8 का x से होगा, तो आठ दूनी सोलह, दो से काटेंगे कितना हुआ बारह, यानी कि x बराबर कितना आ गया आपका बारह। तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है पे कि 2010 और 2012 में बेचे गए बी प्रकार के गाजर की संख्या में कितना अंतर होगा, जबकि अंतर जो है वो हजारों में है, ठीक है, तो डिफरेंस निकाल लो कितना होगा। 2010 में बी प्रकार की जो गीजर हैं, गीजर हैं उनका बिक्री कितनी है आपकी एक सौ नवासी है, और 2012 में कितनी एक सौ पैंतालीस, तो इनका डिफरेंस कितना चवालीस, और हज़ार में है तो हज़ार यहाँ पे ऐड कर दो, यानी कि कितना हो जाएगा आपका चवालीस हज़ार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे टोटल जो वैल्यू है वो कितनी है, इतनी है, तो ये सौ परसेंट की वैल्यू है, तो यहाँ से अगर एक परसेंट की वैल्यू निकालें तो दो जीरो हटा दो, यानी कि पंद्रह हज़ार छः सौ बीस आएगी। अब क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, जिला ई की तुलना में जिला सी पर कितनी कम राशि खर्च की गई, तो जिला ई में कितनी अठारह, सी में चौदह, यानी कि डिफरेंस इनका कितना है चार परसेंट, तो चार परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो चार परसेंट की वैल्यू चार से गुणा कर दो इसे, जीरो चार दूनी आठ, चार छंग कितना हुआ चौबीस, चार पंचे बीस और दो बाईस, और चार एक चार और दो कितना हुआ छः, यानी कि बासठ हज़ार चार सौ अस्सी। ये चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे A square minus B square क्या होता है, A plus B A minus B, तो अगर ए प्लस बी करेंगे तो एक हज़ार आ जाएगा और ए माइनस बी करेंगे तो नौ सौ छाछठ आएगा, बस इसको गुणा करके लिख दो, तो ये दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, थोड़ा सा यहाँ पे बस कैलकुलेशन करना है। देखो क्वेश्चन दिया हुआ है, एक चुनाव में तीन उम्मीदवार ए बी सी थे, दस परसेंट पात्र मतदाताओं ने मतदान नहीं किया, यानी कि जो वोटिंग हुई वो केवल नब्बे परसेंट हुई। मतदान करने वाले में से पैंतालीस परसेंट ने ए को, पैंतीस परसेंट ने बी को और शेष बीस परसेंट ने सी को मतदान किया। ए को डाले गए मतों में से तीस परसेंट और बी में डाले गए मतों में से बीस परसेंट मतों को बाद में अवैध माना गया, जबकि सी को डाले गए सभी मत वैध वैध माना गया। यदि ए और बी के बी से यदि ए को बी से आठ सौ बयासी अधिक वैध मत प्राप्त हुए तो सी को कितने वैध मत प्राप्त हुए। तो समझो इसे, देखो ए है, बी है और सी है। टोटल 10 परसेंट अगर वोटिंग नहीं हुई तो केवल वोटिंग कितनी है, नब्बे परसेंट, यानी कि जो पूरा खेल है वो नब्बे परसेंट का। तो पहले समझते हैं, देखो ए को कितना मिला, इस नब्बे का पैंतालीस परसेंट। तो पहले ऐसे लिख लेते हैं, बाद में नब्बे का जो भी फाइनल हमें निकालना होगा उसमें हम नब्बे से कैलकुलेट कर लेंगे। तो ए को पैंतालीस परसेंट मिले, बी को कितने मिले पैंतीस परसेंट, ठीक है, और सी को कितने मिले बीस परसेंट, ठीक है। तो नब्बे का बीस परसेंट कितना हुआ अठारह, यानी कि इसको वोट जो मिले वो कितने मिले अठारह परसेंट मिले, और इसके सारे के सारे जो वोट हैं सी के वो क्या है, वैध मान लिए गए, और यही अठारह परसेंट की आपको वैल्यू निकालनी है। पहली बात तो ये समझो, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप ऑप्शन से भी कर सकते थे। अठारह का मतलब है कि नौ से कटने वाली संख्या कौन सी आएगी, तो ये नौ से कटता है, नहीं कटता है, ये नौ से कटता है, ये कटता है, नहीं कटता, ये कटता है, नहीं कटता है, तो केवल एक ही ऑप्शन है आपका, तो यही वाला करेक्ट हो जाएगा। अगर आप इसको सॉल्व करना ही चाहते हो, क्योंकि यहाँ पे देखो पूछा है सी को कितने वैध मत प्राप्त हुए, तो अठारह परसेंट ही तो प्राप्त हुए हैं, क्योंकि इसके कोई भी मत जो है वो अवैध नहीं हुए, तो आप डायरेक्ट ऐसे लगा सकते थे। अगर आपको सॉल्व ही करना है तो फिर इसको कैलकुलेट कर लो। देखो कहा है कि ए को डाले गए मतों में से तीस परसेंट, तीस परसेंट इनवैलिड हो गए, तो सत्तर परसेंट वैलिड हुए, तो इसका सत्तर परसेंट कितना होगा, देखो नब्बे का पैंतालीस, नब्बे परसेंट का पैंतालीस परसेंट निकालो और फिर उसका सत्तर परसेंट निकालो, सत्तर बटे सौ। तो यहाँ पे दो जीरो आपके कैंसिल हो गए। जब इसे सॉल्व करेंगे सात पच्चे पैंतीस और सात चौक अट्ठाईस और तीन कितना हुआ इकतीस, फिर नौ से मल्टीप्लाई करो, नौ पच्चे पैंतालीस और हासिल लगा चार और नौ इक्का नौ, नौ पच्चे पैंतालीस, नौ इक्का नौ चार कितना हुआ आपका तेरह और हासिल लगा एक, नौ ते सत्ताईस, एक अट्ठाईस, यानी कि यहाँ पे इसके जो वैध मत होंगे वो अट्ठाईस पॉइंट थ्री फाइव आए। यहाँ पे देखो कितने होंगे, पैंतीस मिले इसको और उसका बीस परसेंट अवैध हो गया, यानी कि बचे कितने अस्सी परसेंट वैध बचे। तो पैंतीस का अस्सी परसेंट कितना हुआ अट्ठाईस, तो पैंतीस का अस्सी परसेंट अट्ठाईस हुआ, तो नब्बे का अट्ठाईस परसेंट कितना होगा, नब्बे का अट्ठाईस परसेंट यानी कि अट्ठाईस बटे सौ, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, नौ अट्ठे बहत्तर और हासिल लगा सात, नौ दूनी अठारह, सात कितना हुआ पच्चीस, यानी कि पच्चीस पॉइंट टू। तो पच्चीस पॉइंट टू इनका डिफरेंस निकाल लो भाई, अट्ठाईस पॉइंट थ्री फाइव और पच्चीस पॉइंट टू जीरो, तो पाँच और यहाँ पे एक, यहाँ पे तीन, तो three point three point one five, इस परसेंट की वैल्यू कितनी है एट एट टू, तो अठारह परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो अठारह परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी एट एट टू बटे थ्री पॉइंट वन फाइव इंटू अठारह। तो देखो यहाँ पे हंड्रेड लिख सकते हैं, पाँच से काटो, पाँच दूना दस, पाँच पाँच से काटेंगे पाँच छक्का तीस और पाँच तिया पंद्रह, तिरसठ इक्कन और फिर तिरसठ चक्कू, तो इसको चौदह अट्ठाईस, दो कितना जाएगा आपका दो सौ अस्सी इंटू अठारह, जब इसे मल्टीप्लाई करोगे तो इतना ही आएगा आपका। तो इतना कैलकुलेशन करने की आपको ज़रूरत ही नहीं है, मैंने डायरेक्ट आपको आंसर लगाने का तरीका बता दिया। आपको बस इसी अप्रोच का यूज़ करना है। जब सारे आपके हथकंडे फेल हो जाएं तब आप क्वेश्चंस को बेसिक से लगाने का प्रयास करो। पहले आप ऑप्शंस पे जाओ, अगर ऑप्शन से नहीं हो रहा है फिर जुगाड़ लगाओ, जब जुगाड़ से भी नहीं हो रहा है फिर बेसिक बचता है, फिर बेसिक से लगाओ क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे दिया हुआ है, तीस पुरुष एक काम को चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं। उनके एक साथ काम करना शुरू करने के बारह दिन बाद दस पुरुष उनके साथ काम में जुड़ गए, शेष काम को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे? देखो बारह दिन तो सभी ने काम किया, तो इसका मतलब है अगर यही तीस, तीस पुरुष काम करते तो बारह दिन काम हो गया तो पूरा काम चौबीस दिन में होना था, यानी कि अगले बारह दिन में ये काम हो जाता। लेकिन अब दस पुरुष और आ गए, यानी कि पुरुष कितने हो गए चालीस, तो काम करने में कितना समय लगेगा? जाहिर सी बात है टाइम कम हो जाएगा। तो जीरो से जीरो कैंसिल हुआ, चार तीन बारह, यानी कि अब जो बारह दिन का काम है वो कितने दिन में कंप्लीट हो जाएगा? नौ दिन में। तो दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे दिया हुआ है, एक सेल फोन की कीमत कितनी है? बीस हजार रुपये। रविवार को दुकानदार सेल फोन की की, की खरीद पर एक हज़ार की नकद छूट प्रदान करता है। इसके अलावा यदि कोई इसे क्रेडिट कार्ड से खरीदता है तो वह पाँच परसेंट अधिक छूट देता है। यदि कोई रविवार को क्रेडिट कार्ड से सेल फोन खरीदता है तो उसे कितना भुगतान करना पड़ेगा? देखो एक हज़ार तो ये छूट गया, तो कितना बचा? उन्नीस हज़ार। और फिर क्रेडिट कार्ड से कर रहा है तो पाँच परसेंट और छूट जाएगा, तो उन्नीस हज़ार का पाँच परसेंट कितना हुआ? नौ सौ पचास। ये और छुड़ा दो इसमें से, तो जीरो पाँच, यहाँ पे जीरो आठ एक, यानी कि उसे कितना भुगतान करना पड़ेगा? अठारह सौ पचास रुपये का। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे दिया हुआ है, सुबीर ने अपनी वस्तुओं को उत्पादन लागत से केवल पाँच परसेंट अधिक पर बेचने का दावा किया, लेकिन एक ऐसे भार का उपयोग किया जिस पर एक किलोग्राम लिखा था, हालांकि वास्तव में इसका वजन नौ सौ साठ ग्राम था। तो मान लेते हैं एक किलोग्राम बराबर कितना होता है? एक हज़ार ग्राम, और हमने एक ग्राम की कीमत एक रुपये मान ली, तो इसका मतलब क्या हुआ? नौ सौ साठ ग्राम का अगर वजन यूज करता है, यानी कि माल कितने का दे रहा है? नौ सौ साठ का, लेकिन पाँच परसेंट अधिक पर बेचने का वादा करता है, यानी कि इसका एक हज़ार की चीज़ को अगर पाँच परसेंट अधिक पर बेच रहा है, यानी कि एक हज़ार पचास का बेच रहा है, तो कितने का फायदा हो रहा है? नब्बे का। तो नब्बे का फायदा हुआ नौ सौ साठ पे, तो सौ पे कितना होगा? जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। यहाँ पे अगर हम काटें चार से तो चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, और चार दूनी आठ और चार चक्कू सोलह, तो पच्चीस नमा कितना हुआ? दो सौ पच्चीस बटे चौबीस, तो चौबीस से काटेंगे तो नौ बार जाएगा, तो nine point three seven five आ जाएगा। तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो उम्मीद करता हूं कि अगर आपने कंप्लीट क्लास को देखा होगा तो सारे क्वेश्चन आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। बस आपके सपोर्ट की जरूरत है, अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से हम लोग जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन है उनको डिस्कस कर लेंगे यहाँ पे, और उसके अलावा मैथ्स भी मैं आपको कंप्लीट यहाँ पे आपका रिवीजन करा दूंगा। तो बस आपके सपोर्ट की जरूरत है, तो इस क्लास को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।
तो उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें आप समझ पाओगे। करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।